हेलो दोस्तों, आज के इस Hindi to English translation video में हम इस sentence की english जानेंगे। Sentence है, मेरे पास आपके लिए एक अच्छा समाचार है। तो चलिए हम इसे english में translate करते हैं। Sentence में है मेरे पास, तो पास है के लिए हैज या हैव का प्रयोग करते हैं। मेरे पास यानी I have, उसके बाद लिखेंगे एक अच्छा समाचार की english एक good news आपके लिए है यानी for you. I have a good news for you. मेरे पास आपके लिए एक अच्छा समाचार है, इसकी english है I have a good news for you. I have a good news for you. या फिर अगर sentence में होता मेरे पास आपके लिए एक बढ़िया समाचार है, इसकी English I have a great news for you. I have a great news for you. तो दोस्तों ऐसे और भी Hindi to English translation video देखने के लिए इस channel के playlist में जाएं, वहां पे आपको ऐसे बहुत सारे hindi to english translation की video मिल जाएगी। बहुत ही कम समय में आप सीख सकते हैं। तो channel पर नए हैं तो channel को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.